हेलो, तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी से बेसन के लड्डू। नॉर्मल बेसन के लड्डू तो आपने खाए होंगे, आज हम बनाएंगे बिल्कुल डिफरेंट स्टाइल में। चलिए बनाना शुरू करें। इसे बनाने के लिए मैंने दो चम्मच घी लिया है, ये थोड़ा मेल्ट हो चुका है, आप चाहें तो नॉर्मल घी भी यूज़ कर सकते हैं। इसे बनाने के लिए मैं मोटा बेसन ले रही हूँ, मैंने दो कप लिया है। क्वांटिटी बताऊँ तो ये 250 ग्राम रहेगी। देखिए इसको इसके अंदर अच्छे से मिक्स करेंगे। जब मिक्स करेंगे तो आपको थोड़ा सूखा सूखा लगेगा, घी कम लगेगा, तो आपको घी ऐड नहीं करना है, इसी घी में आपको बनाना है, क्योंकि इन लड्डुओं के लिए हमें थोड़ा घी कम चाहिए होता है। और उसके साथ ही जैसे जैसे आप इसको पकाते हैं ना, वैसे वैसे घी भी छोड़ता है, तो हमको इसमें घी और ऐड नहीं करना है। देखिए इसके अंदर हमको इस तरीके से कंटिन्यू हिलाना है, लम्स हटाते हुए। वैसे थोड़ी बहुत इसमें लम्स रहेंगी क्योंकि ये दानेदार बनेगा, ये मोटा बेसन है इसलिए। तो इस तरीके से आपको इसको कंटिन्यू हिलाना है। जब वो इस कंसिस्टेंसी का हो जाए, थोड़ी खुशबू आने लगे और ये डार्क येलो हो जाए, उस टाइम पे आपको इसके अंदर पाउडर शुगर ऐड करना है। पाउडर शुगर की क्वांटिटी मैं आपको बताऊं तो जितना हमने बेसन लिया है ना, उसे थ्री फोर्थ क्वांटिटी आपको पाउडर शुगर लेनी है और इसके अंदर अच्छे से मिक्स कर देनी है। इसको अच्छे से मिक्स कर देने के बाद इसके अंदर दूध ऐड करना है। दूध की क्वांटिटी जो रहेगी वो बेसन से बिल्कुल आधा रहेगी, यानी कि एक कप दूध हम इसमें ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। कंटिन्यू हमको इसको चम्मच को हिलाते रहना है, नहीं तो लम्स रह सकती है। आप देख सकते हैं थोड़ा थोड़ा दानेदार लग रहा है, क्योंकि ये बेसन जो हमने लिया है मोटा बेसन लिया है, तो हल्का फुल्का दाना इसमें रहेगा। और रह भी, अगर इसमें लम्स भी रह जाती है तो कोई टेंशन की बात नहीं है, क्योंकि जो ये लड्डू बनेंगे ना वो ये लास्ट के टाइम पे आप इनको सही कर सकते हैं। तो देखिए जब ये इस तरीके से तलवा छोड़ने लगेगा, इस तरीके की कंसिस्टेंसी कंसिस्टेंसी इसकी हो जाएगी ना, उस टाइम पे आपको इसके अंदर एक और इंग्रेडिएंट ऐड करना है। वो हम यूज़ करेंगे नेस्ले का जो हमारा मिल्क पाउडर आता है ना, वो देखिए मैंने दस दस रुपये वाले पाउच यूज़ किए हैं। आप चाहें तो बड़ा पैकेट भी यूज़ कर सकते हैं और इसके अंदर नहीं यूज़ करेंगे तो भी ये बन जाएगा, ऐसा कोई इशू नहीं है। लेकिन इससे बहुत ही अच्छा सा टेस्ट आता है, डिफरेंट से लड्डू बनेंगे हमारे मिल्क पाउडर से। तो मैंने दो पैकेट इसके यूज़ कर लिए। क्वांटिटी बताऊं तो 200 ग्राम मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है। तो अब इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसके बाद एक से डेढ़ मिनट तक और पकने देंगे, जब तक कि और गाढ़ा ना हो जाए। देखिए ये हमने एल्यूमिनियम में बनाया, अगर हम नॉन स्टिक में बनाते तो आपको ईजीली दिखता कि किस तरीके से कढ़ाई छोड़ रहा है। तो देखिए इस तरीके का हो गया है, तो इस टाइम पे हमको गैस को बंद कर देना है और इसको ठंडा होने के लिए रख देना है। देखिए पाँच से दस मिनट में ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, उस टाइम पे हम इसके लड्डू बनाएंगे। देखिए हमारा टाइम कंप्लीट हो चुका है, अब हम इसके लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए इसकी साइज़ आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं। मैं थोड़े बड़े-बड़े लड्डू बनाने वाली हूँ आज। तो देखिए मैंने ये साइज़ रखी है, इसको गोल गोल जो हम नॉर्मल बनाते हैं उस तरीके से हमने इसके लड्डू बना लिए हैं। सभी सेम साइज़ के इसी तरीके से हम लड्डू बना के तैयार कर लेते हैं।
इस टाइम पे नॉर्मल सा गर्म है, आपको जब मैंने ज़्यादा ठंडा नहीं किया है, आपको भी ऐसा ही रखना है। देखिए लड्डू तो सभी अच्छे लगते हैं, लेकिन इस तरीके के आप ट्राई कीजिएगा, आपके घर में सबको बहुत पसंद आएंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने सारे लड्डू बना लिए हैं। आप इसकी डेकोरेशन के लिए इस पर ड्राई फ्रूट यूज़ करें। ड्राई फ्रूट में बादाम, पिस्ता, काजू कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं अभी जो इसमें यूज़ कर रही हूँ वो सिल्वर सिल्वर वर्क जो आता है वो यूज़ कर रही हूँ। तो मैं सभी लड्डुओं पर इस तरीके से इनको लगा दूँगी। देखिए देखने में भी कितने सुंदर लग रहे हैं और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी बने थे। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट करके ज़रूर बताइए कैसे रहे।